Hello everyone, welcome to the channel the Zorawar classes. आप सभी का स्वागत है आज की हमारी CURRENT AFFAIRS की क्लास में। My dear friends, ये होगी आपकी फोर्टीन्थ ऑफ FEBRUARY की CURRENT AFFAIRS की क्लास। एंड, uh, फ्रेंड्स, uh, इस हफ्ते का जो टाइम टेबल है वो टेलीग्राम पे डाल दिया गया है। इस हफ्ते हमने, uh, दो आपकी साइको की क्लास रखी है। अगर बात करूं मैं रात को नौ बजे वाली क्लास, दो आपकी रीजनिंग की है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बच्चे जो हैं कह रहे थे कि सर रीजनिंग क्लासेस बढ़ाओ, तो दो कर दी, और एक क्लास आपकी ईवीएस की रहेगी। ठीक है, ये बात हुई रात को नौ बजे जो मैं आपकी क्लासेस लेता हूँ, यानी कि मंडे है तो मंडे आपकी मंडे ट्यूसडे साइक्लो चलेगी, आ, फिर उसके बाद वेडनेसडे थर्सडे रीजनिंग रहेगी और फ्राइडे की हमारी ईवीएस की क्लास होगी। ओके, आ, इसमें हमने इंग्लिश में भी चेंज किया है, वो आप टेलीग्राम पे जाके देख लेना, जो टाइम टेबल हमने भेजा है। जिन बच्चों ने अभी तक टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया, इसलिए कहता हूँ टेलीग्राम बहुत ज़रूरी है। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल का, उसको ज़रूर ज़रूर ज्वाइन कर लें। ठीक है जी। बाकी बच्चों हम अपनी पूरी मेहनत कर रहे हैं, चाहे हम, आ, यूट्यूब पे जो आपको देते हैं वो बात करें, उसमें हम हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं आपको, चाहे हम कोर्स की बात करें जो हमने कोर्स तैयार किया है आप लोगों के लिए, उसमें हंड्रेड परसेंट दिया है हमने। ठीक है, अब आता है आपका नंबर अपना हंड्रेड परसेंट देने का। ठीक है, और मैं चाहता हूं कि जब भी एग्जाम हो उस दिन सिर्फ मेरे पास यही मैसेज आए कि सर मेरे एक सौ बीस प्लस बन रहे हैं, सर मेरे एक सौ पंद्रह प्लस बन रहे हैं, मतलब एक सौ दस तो मिनिमम लेके चल रहे हैं कि एक सौ दस तो लास्ट वाला बच्चा बोले हमें। सो बेटा इस तरीके से मेहनत कर लो अपनी। मैं सिर्फ यही कह रहा हूं कि जब सो, सो, सो के उठते हो सुबह तो आपको KVS PRT याद रहना चाहिए, जब रात को सोना, सोते हो उससे पहले KVS PRT होना चाहिए। बहुत ज़्यादा कोई चीज़ मुश्किल नहीं है, सिर्फ और सिर्फ मेहनत करनी होती है। इस मेहनत को अगर आपने अपनी, अम, डेली रूटीन में बना लिया ना तो बहुत बहुत ज़्यादा फायदा देगा आपको ये एग्जाम के टाइम पे। ठीक है, चलिए फ्रेंड्स आज का अपना सेशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन लेते हैं। टॉम टॉम की ताज़ा रिपोर्ट्स के मुताबिक ट्रैफिक इंडेक्स दो हज़ार इक्कीस में, अ, दुनिया के सबसे भीड़भाड़ वाले शहरों में निम्न में से किसे प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? According to TomTom latest report, which of the following has been ranked first among the world's most congested city in the traffic index दो हज़ार इक्कीस? और ये जी आपका तुर्की का इस्तांबुल, ठीक है, टर्की के इस्तांबुल को पहला रैंक, अ, स्थान प्राप्त हुआ है। रशिया की जो मॉस्को है वो दूसरे नंबर पर आती है। बात करें भारत की तरफ से कौन सी सिटी है तो पांचवें स्थान पे आपकी मुंबई आती है। टॉमटॉम ट्रैफिक इंडेक्स दो हज़ार इक्कीस के अनुसार तुर्की का शहर इस्तांबुल मॉस्को को पछाड़कर सबसे अधिक भीड़भाड़ वाला शहर बन गया है। इस सूची में रूस की राजधानी मॉस्को दूसरे पायदान पर आती है। मुंबई पांचवें के अतिरिक्त, अ, बेंगलुरु दसवें स्थान पर, नई दिल्ली ग्यारहवें स्थान पर और पुणे इक्कीसवें स्थान पर है। टॉमटॉम ट्रैफिक इंडेक्स के मुताबिक दो हज़ार इक्कीस में मुंबई भारत का सबसे अधिक और दुनिया का पांचवें सबसे, अ, सबसे भीड़भाड़ वाला शहर रहा है। मुंबई में भीड़भाड़ का स्तर जो है वो तिरेपन फीसदी है। ये सूचांक छह महाद्वीपों के अट्ठावन कंट्रीज के, अ, चार सौ चार सिटीज में यातायात की, अ, भीड़ को कवर करता है और उसके बाद एक रैंकिंग तय करता है जिसमें इस्तांबुल, तुर्की से इस्तांबुल जो है उसने प्रथम स्थान प्राप्त किया है। क्वेश्चन नंबर टू, प्रसिद्ध रेसलर द ग्रेट खली, आप सभी जानते होंगे ग्रेट खली को, निम्न में से किस राजनीतिक पार्टी में शामिल हो गए हैं? The famous wrestler the Great Khali has joined which of the following political party. और उन्हें अभी हाल ही में 10 फरवरी को भारतीय जनता पार्टी जो है वो राजनीतिक रूप से ज्वाइन कर ली है। पूर्व रेसलर द ग्रेट खली ने राजनीतिक पारी शुरू कर दी है। वे 10 फरवरी को भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए हैं। केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने उन्हें पार्टी की सदस्यता दिलाई। आपको बता दें कि खली हिमाचल प्रदेश के मूल निवासी है। खली सात फीट एक इंच लंबे हैं। उन्होंने डब्ल्यू डब्ल्यू ई के साथ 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 फिल्मों में भी काम किया है। वे टीवी शो बिग बॉस का हिस्सा भी रह चुके हैं। डब्ल्यू डब्ल्यू ई में जाने से पहले खली पंजाब पुलिस में ए एस आई पद पर थे, यानी कि असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर। उन्हें अमेरिका में 2021 के प्रतिष्ठित W W E hall of fame class में शामिल भी किया गया है। ओके, और अब उन्होंने भारतीय जनता पार्टी अपने पॉलिटिकल करियर के रूप में ज्वाइन कर ली। क्वेश्चन नंबर थ्री, हाल ही में केंद्र सरकार ने विदेशों से आ, किस चीज के आयात पर प्रतिबंध लगा दिया है? The central government has recently banned the import of which thing from abroad. Okay, और ये कहा है जी हम विदेशों से विदेशी ड्रोन जो है वो इंपोर्ट अब नहीं करेंगे, उस पर प्रतिबंध वो बैन कर दिए गए। केंद्र सरकार ने हाल ही में ड्रोन के आयात पर प्रतिबंध लगा दिया है। आपको बता दें कि ये प्रतिबंध 9 फरवरी 2022 से लागू हो गया है। इसका अर्थ ये है कि अब विदेशों से ड्रोन नहीं खरीदा जाएगा। हालांकि रिसर्च, डेवलपमेंट, डिफेंस और सुरक्षा के उद्देश्य से ड्रोन को आयात किया जा सकेगा। केंद्र सरकार का कहना है कि इससे देश में ही ड्रोन मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा मिलेगा। तो अब कोई भी फॉरेनर ड्रोन अगर लेना चाहता है तो वो नहीं ले पाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्थ, किस राज्य सरकार ने प्री प्राइमरी एवं प्राइमरी छात्रों के लिए प्रेय शिक्षालय नाम से ओपन क्लासरूम लॉन्च करने की घोषणा की है? Which state government has announced the launch of an open classroom named Praya Shiksha Shikshalaya for pre-primary and primary students? और ये किया है जी वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट ने, पश्चिम बंगाल सरकार ने जो है ये लॉन्च किया है इस टाइप का क्लासरूम जो है। पश्चिम बंगाल सरकार ने प्री प्राइमरी और प्राइमरी छात्रों के लिए प्रेय शिक्षालय नाम से ओपन क्लासरूम लॉन्च करने की घोषणा की है। इस योजना के तहत कक्षा एक से पांचवी तक के सभी छात्रों को प्रारंभिक शिक्षा प्रदान की जाएगी। यह कक्षाएं जमीन पर संचालित की जाएंगी। इस स्थिति में प्राथमिक विद्यालय के बच्चों को लाने के लिए ओपन क्लासरूम सबसे अच्छा तरीका है। यह सस्ता भी है। राज्य सरकार अपनी योजना को लागू करने हेतु पहले से ही विश्व बैंक और आईएमएफ से कर्ज ले चुकी है। पश्चिम बंगाल गवर्नमेंट, याद रखना है आपको, प्रे शिक्षालय जो कि आपका प्री प्राइमरी और प्राइमरी छात्रों के लिए है, क्लास फर्स्ट टू फिफ्थ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव।
भारतीय रिजर्व बैंक ने ई रूपी वाउचर की सीमा दस हजार से बढ़ाकर कितनी कर दी है? The Reserve Bank of India has increase the limit of e rupee vouchers from ten thousand to how many rupees? और ये एक लाख कर दिया गया जी, ठीक है। दस हजार से बढ़ाकर जो ई रूपी वाउचर होते थे उसकी सीमा जो है अब एक लाख कर दी गई। भारतीय रिजर्व बैंक ने ई रूपी डिजिटल प्रीपेड वाउचर की सीमा दस हजार से बढ़ाकर एक लाख रुपए करने का प्रस्ताव पेश किया है। आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास ने मौद्रिक नीति समिति के बैठक के निर्णयों की घोषणा करते हुए कहा है कि ई रूपी वाउचर की लिमिट बढ़ाए जाने के साथ ही इनका एक बार से अधिक यूज भी किया जा सकेगा। गौरतलब है कि National Payment Corporation of India द्वारा विकसित ई रूपी वाउचर को अगस्त 2021 में लॉन्च किया गया था, तब उसकी सीमा थी दस हजार रुपीज, वो जो बढ़ा के अब एक लाख रुपए कर दी गई है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री को अट्ठारहवें माधव राय लिमये पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? Which union ministry has, uh, minister has been honored with the 18th Madhav Rai Limaye Award recently? और ये है आपके Nitin Gadkari, my favourite, one of my favourite. मतलब अगर मैं बीजेपी गवर्नमेंट की बात करता हूँ या जो गवर्नमेंट 2014 से उसकी बात करता हूँ, सो ही इज माई फेवरेट मंत्री। मतलब ये अपने काम पे इस तरीके से फोकस्ड हैं कि इनको कुछ और दिखता ही नहीं। केंद्रीय सड़क परिवहन और राज्य राज्य मंत्री नितिन गडकरी को पहली बार वर्ष 2020-21 के लिए कार्यक्रम खास दर दक्ष संसद सदस्य की श्रेणी में अठारहवें स्वर्गीय माधव राय लिमये पुरस्कार से नवाजा जाएगा। यह पुरस्कार नासिक पब्लिक लाइब्रेरी सार्वजनिक वाचनालय द्वारा प्रदान किया जाएगा। इससे पहले यह पुरस्कार महाराष्ट्र के एक कुशल विधानसभा सदस्य एमएलए कार्यश्रम आमदार को दिया गया था। ठीक है, तो अट्ठारहवां सिंपल सा याद रखिए, अट्ठारहवां माधव राय लिमये पुरस्कार जो है वो आपके केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी जी को दिया जा रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन। निम्न में से किसके सह खोजकर्ता नोबेल विजेता ल्यूक मोंटेग्नियर का हाल ही में निधन हो गया? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Which of the following co discover Nobel winner Luc Montagnier has passed away recently? और ये एचआईवी का। ओके माय डियर फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आप एचआईवी की फुल फॉर्म जो है मुझे नीचे जरूर बताएंगे कमेंट बॉक्स में, ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है। एक फ्रांसीसी वायरोलॉजिस्ट ल्यूक, जिन्होंने एड्स का कारण बनाने वाले वायरस की खोज के लिए 2008 में नोबेल पुरस्कार साझा किया था, का मंगलवार को पेरिस उपनगर न्यूली शुर सीन में निधन हो गया। वह 89 इयर्स के थे। एचआईवी की खोज 3 जनवरी 1983 को पेरिस में की गई थी। वहीं वह दिन था, यह, यह वह दिन था जब पाश्चर इंस्टीट्यूट में वायरल एनकोलॉजी यूनिट का निर्देशन करने वाले डॉक्टर ल्यूक को लिम्फ नोड का एक टुकड़ा मिला, जिसे एक से हटा दिया गया था। 33 वर्षीय व्यक्ति को एड्स से पीड़ित पाया गया था। तो सबसे पहले जो खोज है वो आपके ल्यूक मोंटेगियर ने की थी। ये नोबेल पुरस्कार विजेता भी हैं और इनका अभी हाल ही में निधन हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर एट। हाल ही में भारतीय राष्ट्रीय महिला दिवस निम्न से किस दिन मनाया जाता है? स्टार क्वेश्चन है, ठीक है जी। On which day Indian National Women's Day was celebrated recently? और ये तेरह फरवरी है, ओके, यानी कि कल ही हमने वैलेंटाइन डे से एक दिन पहले इस तरीके से याद रख लेना। सरोजनी नायडू की जयंती के उपलक्ष्य में हर साल तेरह फरवरी को राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में मनाया जाता है, जहां नायडू ने अपनी साहित्यिक उत्कृष्टता के लिए दुनिया भर में अपनी पहचान बनाई, वहीं उन्होंने भारत में भी बड़ी सफलताएं और लोगों का प्यार हासिल किया, ठीक है। नाम याद रखिए, सरोजनी नायडू जी की जयंती के उपलक्ष्य में हर साल तेरह फरवरी को राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ। मुनीश्वर नाथ भंडारी को हाल ही में किस उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है? Munishwar Nath Bhandari has been appointed as the new chief justice of which high court recently? और ये किया जी मद्रास उच्च न्यायालय, मद्रास हाई कोर्ट के न्यू चीफ जस्टिस। न्यायमूर्ति मुनीश्वर नाथ भंडारी, जिन्होंने हाल ही में मद्रास उच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है, को उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश बनाया गया। बेटा पहले क्या थे, वो कार्यवाहक थे, और अभी उन्होंने क्या, उन्होंने नियुक्त किया गया था इन्हें हाल ही में भी कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश, और वहां से अब कार्यवाहक हट गया है और ये आपके मुख्य न्यायाधीश हो गए। इस आशय का एक पत्र भारत के राष्ट्रपति द्वारा हस्तांतरित और जारी किया गया था, ठीक है ना। सिग्नेचर के साथ जो लेटर प्रेसिडेंट से आता है, जब भी कोई हाई कोर्ट में कोई नया चीफ जस्टिस बनाया जाता है तो उसकी अपॉइंटमेंट ऑब्वियसली राष्ट्रपति जी करते हैं, तो वहां से वो लेटर भी जो है ना प्रदान किया गया। आज का लास्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने किस शहर के राजभवन में दरबार दरबार हॉल का उद्घाटन किया? Recently President Ramnath Kovind inaugurated the Darbar Hall in the Raj Bhavan of which city और which state? और ये जी मुंबई, ठीक है। अभी मुंबई के दौरे पे हैं, चार दिन के दौरे पे हैं मुंबई में, महाराष्ट्र में। राष्ट्र राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद जी ने मंगलवार को मुंबई में राजभवन में नए दरबार हॉल का उद्घाटन किया। इस मौके पर मुख्यमंत्री उद्धव सिंह ठाकरे भी मौजूद थे। राष्ट्रपति चार दिवसीय महाराष्ट्र दौरे पे। देखिए मेरा सौभाग्य है कि मैं श्री रामनाथ कोविंद जी से तीन बार मैंने भेंट की है। एक बार तो हमारे स्कूल में ही आए थे, दो बार, एक बार राष्ट्रपति भवन, और एक बार हम बच्चों को राष्ट्रपति भवन लेके गए थे, और एक बार राष्ट्रपति भवन दिवस हुआ था वहाँ पे। तो तीन बार मैंने इनको बिल्कुल ऐसे देखा सामने, शायद एक फीट की भी दूरी ना हो। तो ये सौभाग्य ही होता है कि जब आप लाइफ में कुछ अच्छा काम करते हो तो आपको ऐसे पल बिताने का मौका मिलता है। मैंने नरेंद्र मोदी जी को बहुत पास से देखा हुआ है। सो, ऐसा नहीं है कि बहुत बड़े बड़े काम है, लेकिन हाँ मुझे पता है कि ये लाइफ में ना कभी कभी होते हैं। ऐसा नहीं है कि मैं दोबारा से इतने क्लोज से शायद राष्ट्रपति जी को देख लूँ या और चीज़ें कर लूँ, तो बड़ा अच्छा लगता है कि हाँ एटलीस्ट कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कुछ कुछ लोग ही कर पाते हैं, उनमें से हमने एक की है। Okay, so these are the top ten questions of today. और बेटा ये सब चीज़ें मैं बता रहा हूँ फिर से सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिविटी से मिलती है ना, मेहनत से मिलती है, पॉजिटिविटी से मिलती है। दूसरों के लिए बुरा मत बोलो, चाहे वो कुछ भी कर रहा है, ठीक है। दूसरे के लिए कमेंट मत करो। अभी कोई बच्चा बता रहा है, some, somebody is, uh, telling me, मतलब ही इज, वो मेरे बारे में बात करता रहता है जब भी देखो। मैंने भी कल जाके देखा, किसी ने बताया मुझे तो मैंने जाके देखा। So I don't know why, उनका चैनल है अपना, अब पढ़ाओ यार, और क्या करना है, मेहनत करो, पढ़ाओ, कुछ नहीं करना है, कुछ नहीं रखा है बाकी दुनिया में, बता रहा हूँ आपको। आपको मैं क्या कह रहा हूँ, आपने सौ अच्छे काम किए और एक गलत काम कर दिया, दुनिया भूल जाएगी। एक कहानी बताऊं मैं आपको। दो भाई थे, एक बड़ा भाई था, एक छोटा भाई था। बड़ा भाई पढ़ने में बड़ा होशियार था, हमेशा पढ़ता था, छोटा भाई नहीं मिल पढ़ता था, बेकार था पढ़ाई में, ठीक है। आगे जाके लाइफ में जो बड़ा भाई है वो अनसक्सेसफुल हो गया, मतलब उसकी जॉब नहीं लगी, कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ, ठीक है। और जो छोटा भाई था वो सक्सेसफुल हो गया। तो बेटा दुनिया ना ये कहती है तो हमें पता ही था, तो बड़ा तो पहले से नालायक है, पढ़ता भी नहीं था, ये छोटा हमेशा पढ़ता रहता था। तो आदमी आपको सक्सेसफुल जो है ना वो उसके पीछे है, सिंपल सी बात है। अनसक्सेसफुल आदमी को कोई नहीं पूछता, चाहे आपने लाइफ में कभी कुछ कितना भी अच्छा किया हो। तो हमेशा मैं ये कह रहा हूँ, सक्सेसफुल बनने के लिए ना दो चीज़ें बहुत ज़रूरी है, एक तो पॉजिटिव माइंडसेट और एक दूसरी मेहनत, और ये हमेशा करते रहो। ये मेरा आप लोगों को एक एडवाइस है, बड़े भाई की तरह मान लो, छोटे भाई की तरह मान लो, दोस्त की तरह मान लो, कैसे ही मान लो, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स, अब रात को मिलते हैं। साइको के, अ, ट्वेंटी क्वेश्चंस करूंगा कोशिश, वरना पंद्रह तो जरूर लेके आऊंगा। चलिए bye everyone, take care, God bless you.